आज केस पहली का सिच्चक है दया के हिल्स किस ने चुराया तो चली स्टार्ट करते हैं संडे का दिन रहता है दया सौपिंग करके अपने घर वापस आती है तभी दया के घर उनके दोस्त माधवी, बबीता, अंजली और रोशन भी आती है फिर वो सभी लोग एक दूसरे से बाते कर रहे होते हैं तभी दया अपनी शेंडल उन लोगों को दिखाती है वो सेंडल सभी लोगों को काफी पशन्द आती है फिर थोड़ी देर होने के बाद माधवी, बबीता, अंजली और रोशन अपने अपने घर चले जाते हैं और दया भी अपने हील्स को टेबल पर रख कर आराम करने के लिए अपने रूम चली जाती है कुछ देर बाद जेठलाल बाहर से घर आता है तभी जेठलाल दया से पूछता है दया आज तुमने क्या क्या शॉपिंग किया और दया जेठलाल को कहती है चलो मैं तुमें मेरी नियू शेंडल दिखाती हूँ तभी दया देखती है कि उसकी सेंडल वहाँ टेबल से गायब है फिर दया रोती है और जेठलाल से कहती है मेरा नियू शेंडल चोरी हो गया है फिर जेठलाल दया से कहता है इस सेंडल के बारे में तुमने किसको किसको बताया है उन सभी को कॉल करके यहां बुलाओ फिर थोड़ी ही देर बाद वो सभी लोग दया के घर आ जाते हैं फिर जठालाल सभी से पूछते हैं बताओ तुम मेंसे किसने दया का शेंडल चुराया है तो सभी कहते हैं नहीं हमने नहीं लिया है फिर जठालाल और पूछता है बताओ तुम लोग यहां से जाने के बाद क्या कह रहे थे अंजली कहती है यहां से जाने के बाद मैं तो टीबी पर सीरियल्स देख रही थी बवीता कहती है यहां से जाने के बाद आयर का फोन आया था तो मैं उन्हीं से बाते कह रही थी रोशन केहती है यहां से जाने के बाद मैं गोगी को स्कूल लेने गई थी और मादवी केहती है मैं तो अचार पापर की पैकिंग कर रही थी इन सबी की बाते सुनने के बाद चिठाला को पता चल जाता है कि दया का हिल्स किसने चुराया है तो दोस्तों कि आपको पता चला कि दया का हिल्स किसने चुराया है अगर आपको पता चला तो नीचे हमें कमेंट करके बताईए आपके पास उसने के लिए 10 सेकिंड का टाइम है आपका समय सुरू होता है अब तो चलिए दोस्तों इसका सही जबाब देखते हैं दया का हिल्स रोसन ने लिया है क्योंकि उसने कहा कि मैं गोगी को इसकूल लेने गई थी और मैंने पहली की स्टार्टिंग में ही कहा था कि आज संडे है तो रोसन संडे की दिन में गोगी को इसकूल लेने कैसे जा सकती है मतलब रोशा ने ही दया का नया सेनल चुराया है तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें, सेयर करें, कमेंट करें और सबस्क्राइब करना ना भूलें